Hello and welcome to my channel SK Helping Hand Tutorials. Friends, class 12 की वर्कबुक की सीरीज़ चल रही है तो आज हम करेंगे Worksheet 36। Worksheet 36 में आज का हमारा जो टॉपिक है वो है online teaching learning is more effective. आपको एक आर्ग्यूमेंट लिखना है और आपको Against में लिखना है जो कि आपके प्रश्न में ऑलरेडी गिवन है। तो चलिए हम देखते हैं। Online teaching learning is more effective, आपको Against में लिखना है, इसका मतलब आपको बताना है कि ये इफ़ेक्टिव नहीं है। क्लासरूम टीचिंग से हमें इसको कंपेयर करना है और Against में लिखना है, यानी हमें ये बताना है कि ये इफ़ेक्टिव नहीं है बल्कि क्लासरूम टीचिंग ही मोर इफ़ेक्टिव है और इसको हमें साबित करना पड़ेगा। यदि हम फॉर्म में लिखते हैं, फेवर में लिखते हैं, तो भी हमें अपने पॉइंट्स देने होते हैं, अपना पक्ष रखना होता है, और अगर हम Against में लिखते हैं तो भी हमें अपना पक्ष स्पष्ट करना होता है, कारण बताने होते हैं कि ऐसा क्यों है। तो चलिए जल्दी से एक्सरसाइज पे आ जाते हैं हम लोग। Exercise 36, online teaching learning is more effective against the motion. हमने क्या किया है, पहले हम अपना जो है टाइटल लिख देंगे, उसके बाद हम फॉर लिख रहे हैं तो फॉर द मोशन लिखेंगे, Against लिखते हैं तो Against द मोशन हमें नीचे लिखना होगा। Although the online teaching is gaining its ground, however, it is not as effective as classroom teaching learning process. हमने क्या लिखा कि यद्यपि यह अभी जो है बढ़ता जा रहा है, स्पेशली आफ्टर पेंडेमिक जो है Online Teaching Learning प्रोसेस बहुत बढ़ गई। हाउएवर मतलब फिर भी, it is not as effective. Effective का अर्थ होता है प्रभावी। आप चाहें तो अपने अर्थ जो है हिंदी में लिख सकते हैं। इफेक्टिव मतलब प्रभावी। As classroom teaching learning process, जो कि कक्षा कक्ष में शिक्षण और सीखना होता है, उसकी तरह ये प्रभावी नहीं है। There are many challenges in its use. Challenges का अर्थ होता है बहुत सारी चुनौतियां हैं हमारे इसके समक्ष। अब क्या-क्या चुनौतियां हैं वो हमें यहाँ पे बताना होगा। Online programs are accessible by the few. अब सबसे पहली चुनौती ही यही है कि यह जो प्रोग्राम्स हैं वो एक्सेसिबल नहीं हैं। आप इसका उच्चारण देख लीजिए, एक्सेसिबल, एक्सेसिबल, आप चार टुकड़े करना है इसको, एक्सेसिबल, तो उच्चारण आप सीख गए होंगे। एक्सेसिबल का मतलब होता है कि पहुंच होना, किसी तक, रीचेबल। आप रीचेबल भी लिख सकते हैं, एक्सेसिबल भी लिख सकते हैं। बाय द फ्यू, अब देखिए यहाँ पे द का प्रयोग करना है तो हम इसको साथ में लेते हैं। फ्यू का अर्थ होता है नेगेटिव, यानी लगभग न गण्य, और द फ्यू माने कुछ हैं लोग जिनके पास ये सब फैसिलिटी है, परंतु अधिकांश लोगों के पास नहीं है, इसलिए हमें द फ्यू लिखना होगा, ये बात ध्यान रखिएगा।
तो इसकी जो पहुँच है वो बहुत कम लोगों तक है। Internet accessibility is not universal, और इसका कारण क्या है कि इंटरनेट वो जो है वो यूनिवर्सल नहीं है, उसकी इंटरनेट की पहुँच अभी यूनिवर्सल नहीं है, हर क्षेत्र में ये अभी तक नहीं पहुँचा है, ठीक है। एंड इज़ कॉस्टली टू, दूसरा कारण है कि इंटरनेट जो है वो कॉस्टली भी है, इसलिए वो एक्सेसिबल लोगों की पहुँच में नहीं है। हम सभी जानते हैं कि नेट प्लान्स कुछ बहुत महंगे भी पड़ते हैं हमें, तो हर कोई इसे अफोर्ड नहीं कर सकता है। So students from rural remote areas, जो रूरल, रूरल होता है ग्रामीण क्षेत्र और रिमोट होता है दूर, दूर दराज के जो क्षेत्र हैं, शहर नगर से दूर बसे हुए हैं, जहाँ पे अभी तक इंटरनेट की सुविधाएं नहीं पहुँच चुकी हैं। And lower socio economic, lower यानी कि नीचे का वर्ग का जो व्यक्ति है, निम्न आय वर्ग का व्यक्ति है वह। Socio economic classes don't get opportunities, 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 opportunities का अर्थ होता है अवसर। डोंट मतलब do not, do not get opportunities because of this, और यही कारण है कि उनके पास अवसर नहीं मिलता इसको एक्सेस करने का। Then both students and facilitators lack basic computer knowledge. अब अगली प्रॉब्लम क्या आ जाती है कि इन सबको चलाने के लिए जो बेसिक कंप्यूटर नॉलेज है वो हमारे पास होना चाहिए, क्योंकि हर काम हम मोबाइल पे नहीं कर सकते हैं, कंप्यूटर्स चाहिए होते हैं हमें। फैसिलिटेटर्स जो कि आपको ऑनलाइन शिक्षण कर रहे हैं वो फैसिलिटेटर्स, टीचर्स को भी आजकल फैसिलिटेटर कहा जाता है, इसलिए आप कंफ्यूज मत होइएगा। देखिए स्पेलिंग आप इसकी फिर से याद कीजिए, फैसिलिटेटर्स, फैसिलिटेटर्स, नहीं तो आप टीचर्स भी लिख सकते हैं अगर आपको ये शब्द कठिन लगता है। Then both students and facilitators या टीचर्स, आपको जो सही लगे। लैक, लैक मतलब होता है कमी होना, उनके पास कमी है, किसकी कमी है? बेसिक कंप्यूटर नॉलेज की। So they are uneasy while using it, इसलिए वो उनके पास उतना कॉन्फिडेंस ही नहीं होता है, they don't feel confident while using it. Then technological problems, इसके बाद नई समस्या आ जाती है। यदि हम सीख भी लेते हैं जैसे तैसे तो हमारे सामने टेक्नोलॉजिकल प्रॉब्लम्स आने लग जाती हैं। टेक्नोलॉजिकल, ठीक है, जो तकनीकी प्रॉब्लम्स आती हैं जैसे कि server crash, network problems, individual PCs problems, detract them from teaching learning experiences. जो, आ, ये जो कारण होते हैं इंडिविजुअल पीसीज प्रॉब्लम्स, और वो डीट्रैक्ट करते हैं, यानी उनका ध्यान भंग कर देते हैं। डीट्रैक्ट का मतलब उनका ध्यान दूसरी तरफ चला जाता है, उस जो पढ़ने का उद्देश्य है, पढ़ाने का उद्देश्य है, उसमें उनका वो नहीं रहता। From teaching learning experiences, experiences माने कि अनुभव।
Online teaching is also not possible for pre primary and primary classes. तो क्योंकि हम सभी जानते हैं इसको यूज़ करने के लिए बच्चे को स्वयं को कंप्यूटर, मोबाइल चलाना आना चाहिए, जो इन क्लासेस के लिए बच्चों के लिए संभव नहीं है, अतः ये उनके लिए तो बिल्कुल भी लागू नहीं हो सकता। Then this method is not effective with more dependent learners. इसी तरीके से जैसे छोटे बच्चे हैं, बड़ी क्लासेस में भी बहुत सारे बच्चे जो होते हैं डिपेंडेंट होते हैं, जिन्हें हम स्लो लर्नर्स बोल सकते हैं, धीरे सीखते हैं, अधिक ध्यान की उन्हें आवश्यकता होती है। तो जो डिपेंडेंट लर्नर्स होते हैं और students who lack time management skills, उनके लिए भी ये पॉसिबल नहीं है जिनके पास टाइम मैनेजमेंट स्किल्स नहीं है, क्योंकि ऑनलाइन टीचिंग में या तो टाइम फिक्स होता है कि ऑनलाइन क्लासेस आपकी लाइव चल रही है तो आपको उसी समय अटेंड करना है, या फिर आप कभी भी कर सकते हैं तो भी आपके लिए प्रॉब्लम, आपके पास टाइम ही नहीं निकल पाता, आपको पता ही नहीं चलता कि कब हमें टीचिंग उसे जो है लेसन हमें देख लेना चाहिए। Some subjects as surgery, drawing, sports etcetera cannot be taught online. अब नई प्रॉब्लम ये आती है कि कुछ जो प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट्स होते हैं, सर्जरी यानी कि साइंस रिलेटेड हैं, ड्राइंग्स हैं, स्पोर्ट्स हैं, वो कुछ सब्जेक्ट्स ज्योग्राफी में प्रैक्टिकल होता है, तो ऐसे बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं जहाँ पे प्रैक्टिकल काम होता है, वो हम यहाँ पे नहीं करवा सकते हैं उसको ऑनलाइन, क्योंकि बच्चा तो दूसरी तरफ बैठा है, टीचर एक तरफ बैठा है, तो वो ऑनलाइन कैसे उसका प्रैक्टिकल चेक करेगा। नई problem, pre recorded. Pre recorded का अर्थ पहले से रिकॉर्ड किया गया। Pre recorded videos don't give opportunities, opportunities अवसर, फॉर क्लासरूम डिस्कशंस। अब बच्चे को कुछ पूछना है, बताना है, है ना, तो कभी-कभी टीचर के दिमाग में भी उसी समय नया पॉइंट आता है, एक्सप्लेन करना चाहता है वो, तो वह नहीं कर सकता है वो। ना तो अध्यापक के पास अवसर है, एक बार लेसन रिकॉर्ड हो गया और टेलीकास्ट हो गया, उसका चला गया तो वो हो गया, और ना ही बच्चे के पास अवसर मिलता है कि उसको कोई बात नहीं समझ में आई तो वो वहाँ पे पूछ ले। Then teachers do miss the vibe of the classroom with students physically sitting in front of them. Teachers को भी नहीं अच्छा लगता बिना विद्यार्थी के पढ़ाना। आप एक खाली कमरे में हैं और आपका लेसन रिकॉर्ड किया जा रहा है, तो आप देखिए, आप एक अध्यापक होकर के आपको कैसा अनुभव होगा। They have no or less control over their students in online methods. फिर टीचर्स का कंट्रोल ही नहीं होता ऑनलाइन मेथड्स में स्टूडेंट्स के ऊपर। स्टूडेंट कभी भी अपना कैमरा ऑफ किया जी और रवाना हो गया वहाँ से, तो अब टीचर क्या करेगा, वो तो कुछ नहीं कर सकता। So they don't have control over their students in online methods.
Kids don't get opportunities to socialize. अब वो तो टीचर्स की प्रॉब्लम, किड्स के क्या प्रॉब्लम्स हैं पूछ नहीं सकते हैं। मेजर जो प्रॉब्लम अभी सामने आई पैंडेमिक के क्लासेस के दौरान, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, kids don't get opportunities to socialize. उनका समाजीकरण ही नहीं हो रहा। बैठे हैं एक कमरे में कंप्यूटर लैपटॉप्स लेकर के विद पीयर्स। पीयर्स होते हैं जो साथ में पढ़ने वाले बच्चे हैं, उनके साथीगण। हेंस दे फेस आइसोलेशन, और इसलिए वो क्या समस्या का सामना कर रहे हैं, आइसोलेशन। आइसोलेशन होता है अकेलापन। आप अर्थ ज़रूर लिखा कीजिए क्योंकि बार-बार वीडियोस देखना पॉसिबल नहीं होता है। बहुत बार आप जब इसके नोटिंग्स लेते हैं तो आप अर्थ ज़रूर लिखा कीजिए। हेंस दे फेस आइसोलेशन, इसको क्या पढ़ेंगे, आइसोलेशन, ठीक है। एंड डिप्रेशन, डिप्रेशन, डिप्रेशन सभी को पता है क्या होता है, अवसाद जिसे कहा जाता है, प्रॉब्लम्स। तो अकेलेपन की, अवसाद की, इस तरीके की समस्याएँ बहुत सारे बच्चों में सामने आई क्योंकि उनके जो ग्रुप्स थे, दोस्त थे जिनसे वो डिस्कशन करते थे, कभी प्रॉब्लम्स होती तो बातचीत करते, वो सब उनका टूट गया। They will miss all the fun of celebrations of cultural programs and sports activities. फिर स्कूल जाने का सबसे बड़ा जो अट्रैक्शन बच्चों में होता है वो जो डिफरेंट सेलिब्रेशंस होते हैं, children's day, teachers day, cultural programs होते रहते हैं, एनुअल फंक्शंस, प्लांटेशंस, कभी रक्षाबंधन सेलिब्रेशन, देन स्पोर्ट्स इवेंट्स होते हैं, वो सब बच्चे जो वो एक फ़न है स्कूल का सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट वो मिस कर देंगे। तो ऑनलाइन टीचिंग उसकी बराबरी कभी नहीं कर सकता। So proper education is possible in classroom environment as students and parents take it more seriously. And there are no distractions from parents, internet and homely environment. यानी कि जो, आ, विभिन्न तरीके की बाधाएं आती हैं, कभी-कभी घर पे कोई आ गया, मेहमान आ गया, इंटरनेट नहीं चल रहा है, इंटरनेट पे विभिन्न प्रकार के विज्ञापन आते रहते हैं, तो ये जो डिस्ट्रैक्शंस होते हैं, भटकाने वाली चीज़ें होती हैं, वो नहीं होती हैं। So because of these pitfalls there are so because of these there are many pitfalls in online teaching. इसको आप यहाँ से हटा देंगे, ये नहीं लिखना है। So because of these there are many pitfalls in online teaching and learning, and so it is not more effective than classroom teaching. So I hope you like the video. Do like and share. Thank you.